सो हे गाईज तो इस वीडियो के दर में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका State Bank of India में अकाउंड है और अगर आपको अपने ब्रांच का IFSC कोड मालूम नहीं है तो किस तरह से जो है आप घर बैठे अपनी मुबाइल फॉन से अपनी ब्रांच का IFSC कोड पता करेंगे तो गाईज इस वीडियो के अंदर आप यहीं जानने वाले हैं तो अगर आप भी पता लगाने के चाहते हैं यानि कि आपको State Bank of India में अकाउंड है और आपको जो भी ब्रांच है उस ब्रांच अगर आपको IFSC कोड पता नहीं है तो गाईज पता करने के लिए आपको यहां पे अपने मोभाइल के अंदर Google को उपन कर लेना है उपन करने के बाद में आप सिर्फ आप लिखेंगे ifsc कोड ति इतने में आपको सर्च कर लेना है उसके बाद में करने आपके साभी सारी लिंक का जाएंगे आप यो किसी लिंग अपर किलिख सकते हैं चले मैं पहले वाली ल इंडिया सेलेटा कर लेना है यहां ber시다 कोंट उसके बाद रोच खारे चलिक करना है आप कहां क 이건 बिहार करrium करता हो। मैं ब्धार करें करना है कि यहां को इस पर किली करता ब्रांच है अब कब बरांच क्या कहां पर है तो यह अट जाइे में Kris या पहें आगे लिखा हुआ है नीचे में दर लिखा हुआ है और अगर आप इतना अंदर नहीं आना चाहते है न आप यहां से डालेक्ट भी पता कर सकते हैं आपको यह क्या करना State Bank of India IFSC Code लिखे आगे में आपका बरांच क्या है वो बरांच आप लिख देंगे समझ गए ना यहां पर देखे बरांच लिखने के बाब में यह दिखिए सबसे उपर में जो है अपने आप यहां पर दिख जा गए दिखिए सबसे उपर में आ चुका है इस्टरबेक ओफ इंडिया IFSC Code बहुंसी बरांच है और यहां पर देखिए IFSC Code यहां पर आपको दिख रहा है